हाँ जी, पशुपालक साथियों, आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, आपका पशुधन भी ठीक होगा। और आज मैं जो जाने का जानकारी देने जा रहा हूँ वो है जो ताज़ी ब्याई हुई भैंस है। बहुत से साथियों के फ़ोन आते हैं कि मेरी भैंस ब्याह गई है और मैं क्या दूँ उसको। पशुपालक दुविधा में होता है कि इसको दूध पिलाऊं या औंटी दूं, क्या खिलाऊं क्या नहीं खिलाऊं। बहुत से लोग तो यह कहते हैं कि हफ्ता दस दिन कुछ नहीं देना होता, सिर्फ गुड़ पर रखनी होती है, अगर हम देंगे तो खाना पीना बंद कर देगी। तो आज जो जो मनों के अंदर तरह तरह की भ्रांतियां हैं तो मैं उसके बारे में जानकारी दूंगा, आप video में बने रहें। और जो नए साथी आए हैं <clears throat> channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और अब मैं लेता हूँ, जैसे भी भैंस ब्याती है, ब्याने के बाद बच्चा देती है। और सबसे पहले तो हमने जब ब्याने के नज़दीक दो चार दिन लग जाते हैं तो उस समय उसकी देखभाल बढ़िया तरीके से करनी है। ब्याने से पहले आपने उसको ट्रांजिशन मिक्स फीड देनी है, किसी भी कंपनी की दो आप, कोई भी बढ़िया कंपनी हो और फ्रेश हो, क्योंकि अगर फ्रेश नहीं देंगे तो फिर समस्या खड़ी हो जाएगी, कहीं ना कहीं से फंगस आ जाएगी, उल्ली आ जाएगी। और इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। आमतौर पर ये फीड हर आदमी को जानकारी नहीं होती और ये दुकानदार की लागत नहीं होती, दुकानदार ले आता है, उसकी पड़ी रहती है, उसकी मजबूरी है, अगर कोई साथी वहाँ पे गया तो उसको बेच देता है। और पशुपालक को इसके बारे में जानकारी नहीं होती कि ऊपर क्या लिखा हुआ है और कितने महीने तक ये सेफ है, कितने महीने के बाद इसकी पोटेंसी कम हो जाएगी। इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है आपने। पहला नंबर तो ब्याने से एक महीना पहले ट्रांजिशन मिक्स फीड दे दिया आपने, और फिर काविंग नज़दीक लग गई तो आपने दो तीन दिन परिवार ने बार बार रात को उठकर देखना है या किसी तरह से एक एक मेंबर जाग कर रात निकालनी है, क्योंकि ऐसा ना हो कि रात को भी आ जाए और बच्चा उधर उधर घूमता रहे और फिर वो बच्चा ना ले। अगर कोई पशु बच्चा नहीं लेता तो सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है <clears throat> कि दूध नहीं उतारती। फिर दूध उतारने के टीके लगाते हैं, पशु स्ट्रेस में आता है, हफ्ता दस दिन तो वैसे ही दूध नहीं बनाता, जो दूध बनाने का पीरियड है तो वैसे ही चला जाता है।
फिर आता है उसकी खाद खुराक के ऊपर भी खाद खुराक क्या दें उसको, क्या नहीं दें। खाद खुराक से पहले मैं बताना चाहता हूँ, जैसे भी आपकी भैंस है काविंग करेगी तो आपने बच्चे को जितनी जल्दी हो सके बच्चे को चुंगाना है। आमतौर पर मनों के अंदर बहुत तरह की भ्रांतियाँ होती हैं कि अगर जेर गिराने से पहले चुवाई कर ली तो नुकसान रहेगा। बहुत तरह के वहम है मनों में, जब तक जेर नहीं गिराती तो हमने इसको कील नहीं निकालनी, दूध नहीं निकालना, बच्चे को नहीं चुंगाना। आप देख रहे हो जैसे काफ है, ये फीमेल काफ है, जितनी जल्दी खड़ी हो जाएगी आपको उसको जो भी काफ है, फीमेल है या मेल है, उसको चुंगाना है। जब बच्चा चुंगेगा तो ऑक्सीटोसिन नाम का रसायन पैदा होगा और जो जेर है, जेर जल्दी जल्दी से निकलना स्टार्ट कर देगी। और जितनी जल्दी पशु जेर गिरा देगा तो बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन के उतने ही कम चांस हो जाएंगे। अगर जेर लंबे समय तक बच्चेदानी में रहेगी, बैठ गई तो नीचे सरक गई और जब खड़ी हो गई तो फिर ऊपर को अंदर को चली गई, बाहर से जो मिट्टी कूड़ा करकट लगा हुआ था वो बच्चेदानी के अंदर चला गया, तो फिर ऐसे ही उसके अंदर सड़न क्रिया स्टार्ट हो जाती है। और दूध जो संबंध है बच्चेदानी के साथ है और बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन होने के कारण उसको मस्टाइटिस भी हो जाती है। जो फर्स्ट टाइमर जोटियाँ हैं वो दूध नहीं बनाती, दूध नहीं निकलता उनका और उधर से बच्चेदानी में मस्टाइटिस हो जाती है। तो हम कहते हैं कि फलाने बुल की जोटी ने दूध नहीं दिया ब्याह कर। ये छोटे छोटे से कारण होते हैं मेरे साथियों, तो आपने इनका विशेष ध्यान रखना है। और ब्याने के तुरंत बाद आपने इसको गुड़ देना है, पानी में घोल कर गुड़ देना है कम से कम आधी किलो। और हो सके तो जैसे हमारे एरिया में तारा मीरा मिलता है, जैसे पंजाबी में उसको सूँ बोलते हैं, तो वो दे दो। अगर जिन एरियो में नहीं मिलता तो वहाँ पर आप उसको मेथी दाना दे सकते हैं, मेथी दाना पानी में उबाल कर वो दे सकते हैं। और पानी में एक काढ़ा बना सकते हैं, जैसे सौंफ हो गया, अजवाइन होगी <clears throat> और सूंठ होगी, उनकी मात्रा कम होती है। जैसे 100 ग्राम आपने, 50 ग्राम आपने सौंफ ले ली और 50 ग्राम आपने अजवाइन ले ली और 5-7 ग्राम आपने सौंठ ले ली। सौंठ क्या है, जो अदरक है, अदरक को सुखाकर सौंठ बनती है, तो वो उसका काढ़ा अच्छी तरह पकाकर और ठंडा होने पर उसको दें, ताकि जो उसका जोर लगा हुआ है, एनर्जी वेस्ट हुई है, तो उसी में आप गुड़ मिला लें, ठंडा होने पर दें। और फिर उसके बाद किसान सोचता है कि मैं इसको क्या खिलाऊं क्या ना खिलाऊं। तो खिलाने के लिए किसान साथियों देखो, हर जगह कोई हर चीज़ उपलब्ध नहीं होती। इस समय अनाज थोड़े कम मात्रा में पचता है उनको। आपने क्या करना है, कम से कम 1 किलो बनौड़े की खल और आधा किलो चने का खंडा या चने का छिलका और आधा किलो ही चोकर और 1 चम्मच नमक का और एक मीठे सोडे का और 50 ग्राम मिनरल मिक्सचर। ये आपने उसको देना है, किसी गर्म पानी में भिगो कर ठंडा होने पर देना है और चारे के ऊपर डाल कर देना है। तो पशुपालक साथियों, ये क्रिया आपने लगातार आठ सात दिन करनी है, क्योंकि अगर खाएगा पशु जब भी दूध बनाएगा, उसने अंदर से बच्चा भी निकाला, जेर भी निकली, तो बहुत तरह का मटेरियल निकला। तो पशुपालक साथियों, तो ये चीज़ें आपको देना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए पशुपालक साथियों, मैं बार बार अपील करता हूँ कि ब्याने के तुरंत बाद उसको ऊर्जा देनी जो है ज़रूरी है। बहुत से साथी क्योंकि ईंधन देते नहीं, फिर वो दूध नहीं बनाती, बीमार पड़ जाती है। तो ये मसले सारे फीड के हैं, ना कि किसी दवाई के हैं। और दवाई से हल करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। जो फीड के मसले हैं फीड से ही हल होते हैं। और जो जेर वाला मसला है, अगर आप बच्चे को जैसे सुबह चुंगा दिया, सुबह ब्याई है और तीन चार घंटे बाद फिर दोबारा चुंगाइए, जितना बार बार चुंगाएंगे आप वो उसको दूध उतरवाएगा मदर का, और दूध उतरने में उसका ऑक्सीटोसिन नाम का रसायन पैदा होगा। तो ऐसे ही साथियों जेर जल्दी गिरा देगी। तो ये बात मैं बताना चाहता था। और जो दस दिन के बाद खुराक खिलानी है उसके बारे में मैं जानकारी दूंगा। तो अब सभी साथियों का मैं धन्यवाद करता हूँ, आपने मेरी वीडियो देखी और दूसरे साथियों तक शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि किसान जानकारी के अभाव में फिर कहीं ना कहीं नुकसान कर बैठता है। तो ज़्यादा कुछ ना कहता हूँ किसान साथियों, फिर दोबारा से अपील करूँगा जो जो बातें मैंने बताई हैं और आप भी उनको अपनाइए और दूसरे साथियों के भी। और कमेंट के माध्यम से मेरे को अगर कोई भी किसी तरह की कोई दिक्कत है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा कुछ ना कहता हूँ, नमस्कार, जय हिंद साथियों।